नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही, आरोही के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। तो यहाँ पे आज मैं लेकर के आ गई हूँ बहुत ही स्पेशल डिश। तीन रेसिपी मैं यहाँ पे बनाऊंगी, सरसों का साग दम मक्के की रोटियाँ। तो दो तरीके की हम यहाँ पे सरसों का साग बनाएंगे, बिना बेले बिना आटा गूथे मैं यहाँ पे बनाऊंगी मक्के की रोटियाँ। तो वीडियो को पूरी देखिएगा तभी समझ में आएगा, भगा भगा के देखेंगी तो स्किप कर देंगी, भगा देंगी तो समझ में नहीं आएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है सरसों का साग। छोटी-छोटी नई-नई जो पत्तियाँ आती हैं न्यू न्यू, वो वाली पत्तियाँ लें और अच्छे से इनको टब में ढेर सारा पानी लेकर के नमक डाल करके पहले साग को अच्छे से धुलना चाहिए। उसके बाद मैंने एक बाउल में कट करके रखा है और एक बाउल में बिना कट किए हुए। तो अभी मैंने रखेंगे पतीले पे पानी रख लिया था गैस पे और बिना कट किया हुआ जो मैंने सरसों का साग रखा था उसे बॉयल कर रहे हैं। पाँच मिनट की प्रोसेस है, पाँच मिनट सिर्फ लगता है और ये हमारा साग जो है वो पक जाता है। तो ढक के पका लीजिए पाँच मिनट। तो देखिए ये अभी थोड़ी देर मैं और पकाऊंगी यहाँ पे, अभी थोड़ी देर और पका लेते हैं। तो देखते हैं कि हमारा साग का कलर बिल्कुल बरकरार रखने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे ताकि इसकी ग्रीन कलर ना बना रहे। तो तुरंत गर्म पानी में से निकालिए और आइस ले लीजिए या तो ठंडा पानी ले लीजिए, उसमें रख देंगे ना तो ये बिल्कुल हरा रह जाएगा, इसका कलर नहीं जाएगा। उसके बाद हम रखेंगे, आप चलिए देखिए निकाल लिए हैं, इसको रख देते हैं ठंडा होने के बाद। उसके बाद मिक्सर में पीस लीजिएगा आप। अब हम रखेंगे यहाँ पे गैस पे कढ़ाई और उसमें लेंगे देसी घी और जीरा। देसी घी से ही बनता है सरसों का साग, थोड़ा सा मनपसंद से थोड़ा ज़्यादा कम घी कर सकते हैं आप। और यहाँ पे अदरक और लहसुन थोड़ी देर भूनेंगे हम इनको। अदरक लहसुन का फ्लेवर इनमें बहुत अच्छा लगता है। ध्यान दें कि इस साग में घी थोड़ी सी ज़्यादा पड़ती है। तो यहाँ पे देखिए अब हम मिक्स करेंगे प्याज को। डायरेक्टली मैं हरी मिर्च कभी तेल में ना मिक्स करें, कोई चीज़ मिक्स करने के बाद मिक्स करेंगे तो इसके बीज नहीं छटकेंगे, थोड़े कम छटकेंगे, नहीं तो जल जाते हैं हम लोग। तो थोड़ा दूर रहें जब हरी मिर्च मिक्स करें। तो यहाँ पे प्याज, हरी मिर्च मिर्च मैंने मिक्स कर लिया है और अदरक लहसुन जीरा तो पहले मिक्स किया था। अब थोड़ी देर भूनने के बाद टमाटर को हम मिक्स कर लिए हैं यहाँ, सॉरी, यहाँ पे थोड़ी देर प्याज को भूनने के बाद हम टमाटर मिक्स किए हैं। एक टमाटर लिए हैं छोटा, इसमें टमाटर का टेस्ट चाहिए हमें, खट्टापन नहीं चाहिए, ज़्यादा नहीं मिक्स करिएगा। अब हम मिक्स कर लेंगे यहाँ पे हल्दी और नमक स्वाद अनुसार लेंगे। हल्दी को थोड़ा सा हल्दी लेना है, ध्यान दें कि खाना बिना हल्दी का नहीं बनाते, इसलिए मैं थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ। मुझे ना अपने साग का पूरा हरा कलर चाहिए, ना कि उनका कलर पीला बनाना है।
तो ध्यान दें कि इसमें हल्दी बहुत ज़रा सा डालनी है। अभी भून के तैयार हो गए हैं तो चलिए अब हम इनमें मिक्स करते हैं जो पीसा हुआ अपना सरसों का साग रखे थे। तो देखा ना कितनी इजी रेसिपी है, रुक जाइए अभी बाकी है रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए कितना ग्रीन कलर लग रहा है, कितना प्यारा प्यारा कलर आया है इसका। अब हम इनको दो मिनट भूनेंगे, ये बहुत जल्दी बन जाती है। तो देखिए दो मिनट भूनने के बाद मैं यहाँ पे एक चीज़ और मिक्स करूँगी जो हमारे साग का ना टेस्ट बढ़ाता है और एक थिकनेस भी बढ़ाएगा, क्रीमी सा टेस्ट देगा। तो यहाँ पे मैं मिक्स करूँगी आपका एक कटोरी जैसे कि साग हो तो यहाँ पे एक चम्मच मक्के का आटा ले लीजिएगा। मेरा यहाँ पे दो कटोरी पीस करके साग हुआ था तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच मक्के का आटा ले लिया है। अब हम इनको भूनेंगे, पाँच मिनट भूनेंगे। ये कच्चापन नहीं लगता, कच्चा ही मक्के का लिया है हमने, लेकिन ये सरसों के साग के साथ मिक्स होकर जब ये पकेगा तो एक अच्छा सा टेस्ट देता है। अब हम यहाँ पे मिक्स करेंगे थोड़ी सी हरी मिर्च और मिर्ची आप अपने स्वाद अनुसार लीजिएगा, कम ज़्यादा लेते ले लीजिएगा मिर्ची। मैं थोड़ा सा और चाहिए था तो मैंने ले लिया। और यहाँ पे मैं मिक्स करी हूँ थोड़ी सी, यानी कि आधा चम्मच गरम मसाला। अभी इन्हें ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए और गैस को रखेंगे स्लो, क्योंकि इनको ज़्यादा सूखा नहीं हमें बनाना है। तो ये देखिए एकदम बन के तैयार हो गए हैं, तो मैं इनको सर्व कर लेती हूँ। तो चलिए देखते हैं, ये पाँच मिनट हो चुके हैं। तो ये पाँच मिनट के बाद ये साग एकदम परफेक्ट बन गए हैं। तो चलिए, तो देखिए ढक के रखा पाँच मिनट, इनको सो बहुत ज़्यादा थिकनेस नहीं करना, मतलब गाढ़ा नहीं बनाना है। तो ये देखिए देसी घी और हरी मिर्च, देसी घी इसकी जान है सरसों के साग में, भर भर के डालेंगी तो और ज़्यादा अच्छा लगेगा। देखिए मैंने सर्व कर लिया है, देसी घी ऊपर से रख दिया है, आप बटर भी ले सकते हो। अब हम दूसरे साग की रेसिपी जो दूसरा कट करके रखा था उसकी रेसिपी चलिए बनाते हैं। तो उसकी रेसिपी बनाने के लिए हम घी नहीं चाहिए, हमको तेल चाहिए। इस रेसिपी में तेल का फ्लेवर हमें चाहिए, बहुत अच्छा लगता है। तो लेंगे कढ़ाई में हम तेल, तेल अच्छे से गर्म हो जाए, गैस को स्लो ही रखेंगे क्योंकि तेल जल ना जाए और तड़के ना जले। तो यहाँ पे मैं मिक्स कर दूंगी जीरा। जीरा मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर भी मिक्स करूँगी अदरक और लहसुन। लहसुन आपको ना पसंद हो, बहुत लोगों को नहीं पसंद होता तो स्किप कर दें, लेकिन लहसुन बहुत अच्छा फ्लेवर देता है इसमें। तो मैंने तो मिक्स किया है यहाँ पे अदरक और लहसुन। थोड़ी देर मैं इनको भूनूंगी, थोड़ा सा गैस को स्लो ही रखा है ताकि अच्छे से लहसुन सिक जाए। तो अब मैं मिक्स कर दूंगी इसमें हरी मिर्च। हरी मिर्च मिक्स, मिक्स करने के बाद थोड़े से दूर हट जाएं क्योंकि इसके बीज ना छटकते हैं तो जला भी सकते हैं हमको, तो ध्यान दे, बहुत बार इधर उधर यार बीज इसके लग जाते हैं आके स्किन पर, तो ध्यान दे के या तो मिर्ची डाल लें तो ढक दें हो सके तो।
तो यहाँ पे अब हम इनको भून लेंगे थोड़ी देर और ज़्यादा अच्छे से भून जाए, हमारे लहसुन अदरक सारी चीज़ों का फ्लेवर हमारे तेल में आ जाए। तो अब हमारे ये भून के तैयार हो चुके हैं। अब हमने यहाँ पे मिक्स कर लिया है साग को, जो हमने कट करके रखा था वो साग हमने ले लिया है। तो यहाँ पे हम अब इनमें मिक्स करेंगे। थोड़ी सी स्वाद अनुसार नमक लीजिए, ज़रा ही नमक लीजिएगा, क्योंकि जब हमारे साग ना दो कटोरी होंगे तो ये पक के एक कटोरी हो जाते हैं। तो जब भी साग को पकाएं तो उसका आधा भाग समझकर उसमें नमक डालें, ना समझें कि ये इतना सारा दिख रहा है तो इतना ही रहेगा, नहीं, साग गल के कम हो जाता है। तो ये पालक की तरह नहीं होता है कि बहुत सारा पानी छोड़ेगा। तो इसको मैं ढक के पका लेंगे, गैस को शुरू में स्लो कर दीजिए ताकि ये थोड़ा सा अच्छे से पक जाए। बहुत नरम नरम पत्तियां थी, एकदम मुलायम, तो बहुत अच्छे से पक जाएंगी ये जल्दी से। तो जब भी साग बनाए सरसों का तो छोटी वाली पत्तियां लें, बड़ी वाली पत्तियां उतना अच्छा नहीं, टेस्ट भी नहीं देती हैं, तो छोटी पत्तियों का ही बनाइएगा। तो देखिए इनको ढक करके और इसे हमने पका लिया। तो देखिए आधा हो गए ना, मैं कह रही थी ना कि आधा हो जाएंगे, लेकिन अभी नहीं पके हैं, इनमें अभी थोड़ी सी नमी है, पानी है साग में। साग में पानी हमने नहीं डाला था, लेकिन साग में जो अपना पानी है वही है। तो इनको एकदम अच्छे से भूनना है, गैस को स्लो रखेंगे और बिल्कुल अच्छे से भूनेंगे। जितना भूनेंगे, मैं दिखा रही हूँ कि एकदम अच्छे से अलग-अलग ये हो जाएंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। तो देखिए ये भून के तैयार हो गए हैं। तो ये मत सोचिए कि ये जल गए हैं, नहीं, ये ऐसे ही अच्छे लगते हैं। ये एकदम भून गए हैं, अभी एकदम परफेक्ट पक गए हैं और गैस को कर देंगे हम बंद। अब चलिए इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं, सर्व कर लेते हैं इनको। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है ना, इनमें मिर्ची, वाह कितना प्यारा, उतना खाने में मुझे बहुत अच्छा लगता है दाल चावल के साथ। और जो गीला वाला मैंने साग बनाया वो मक्के की रोटी के साथ, चपाती के साथ, हर किसी के साथ अच्छा लगता है। दोनों रेसिपी बहुत अच्छी हैं। तो यहाँ पे रोटी हम बनाएंगे मक्के का, लेकिन यहाँ पे हम आटा नहीं गूँथेंगे। तो यहाँ पे आप एक कटोरी मक्के का आटा ले रहे हो, उसमें दो चम्मच बेसन लेके पानी नॉर्मल डालें और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन डालना यहाँ पे ज़रूरी है क्योंकि मक्के का आटा थोड़ा सा दरदरा होता है। बेसन हमारी इनको ज्वाइन करेगी, थिकनेस देगी और बांध के रखेगी, एक लिक्विड सा इसमें अच्छा सा बनेगा। तो देखिए यहाँ पे अब हम रख लिए हैं गैस पे तवा और इस तरह से आपको बड़ा मोटा कैसा रोटियां बनाना है उस तरह से आप रोटियां बना लें। तो देखिए यहाँ पे हमारी रोटी बिना बेले, हम रोटी बेलते हैं मक्के का तो ढेर सारा प्रोसेस करना होता है, हमें आटा गूँथना होता है, फिर पॉलीथीन लेनी होती है, प्लास्टिक पेपर पे रख के बेलना होता है। इन सब चीज़ों का एकदम देखिए मैंने स्किप कर दिया और इतनी प्यारी रोटियां बनी हैं। तो यहाँ पे ये ध्यान दें कि मैंने घी नहीं लगाया है, आप घी लगा करके बेल मतलब रोटियां सेक सकते हो। ऐसे ही मैंने रखा है, बाद में मैं घी लगाऊंगी क्योंकि और लोगों को अगर घी नहीं खाना है। मक्के की बट रोटियों में ना घी ज़रूर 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 से लगाएं। तो देखिए यहाँ पे गुड़ और घी और मक्के की रोटियों को मैंने घी से खूब अच्छे से डुबो दिया था और ढेर सारा घी के साथ देखिए परोसा है हमने मक्के की रोटी और सरसों का साग। सरसों का साग दोनों रेसिपी अपने आप में बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई थी, मेरे घर में सबको पसंद आई थी। एक बार ज़रूर बनाइएगा प्लीज़। वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब करिए।